हम अपनी जिंदगी में सुबह से शाम तक अंकों तथा संख्याओं का कहाँ-कहाँ प्रयोग करते हैं, चलिए इसे एक बार देखते हैं। खेल का मैदान हो या पढ़ाई, हर जगह हमें अंकों का प्रयोग करना ही पड़ता है। सांप सीढ़ी का खेल ही ले लीजिए, हमें उसमें अंकों की मदद लेनी ही होती है। इसी प्रकार अगर घड़ी में समय देखना हो तो भी हमें अंकों की और संख्याओं की सहायता लेनी होती है। कैलेंडर में तारीख देखते समय भी हमें संख्याओं की सहायता लेनी होती है। इसी प्रकार और कई जगहों पर, जैसे नोटों पे, सिक्कों पे, सभी पर संख्याएँ ही अंकित होती हैं। इससे हम यह पता लगा सकते हैं कि हमारी जिंदगी में अंकों का कितना महत्व है। परंतु अंतर इतना है कि कभी-कभी ये संख्याएँ हमें एक क्रम में दिखाई देती हैं और कभी-कभी ये क्रम नहीं भी नजर आता। जैसे मैं आपको कुछ उदाहरण देती हूँ, कुछ संख्याओं का समूह देती हूँ, आपको उसमें एक अंक भरना है। पाँच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस। अब अगला अंक क्या होगा? जी हाँ, अगला अंक पचपन ही होगा। इसी प्रकार संख्याओं का एक और समूह लेते हैं। एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस। अब आगे आपको यह बताना है कि इसके अगली संख्या क्या लिखी जाएगी। जी हाँ, इससे अगली संख्या उनचास होगी। संख्याओं के एक और समूह पर प्रकाश डालते हैं। एक, एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार, एक बटा पाँच। अब अगली संख्या क्या होगी? जी हाँ, अगली संख्या एक बटा छह होगी। इसी प्रकार हम अगले संख्याओं के समूह को देखते हैं। एक, ग्यारह, एक सौ ग्यारह, एक हजार एक सौ ग्यारह, ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह। अगली संख्या क्या होगी?
जी हाँ, अगली संख्या एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह होगी। इन सभी उदाहरणों को देखकर आपको यह पता चलता है कि ये सभी उदाहरण एक क्रम में लिखे गए हैं। जैसे आपको यह पता चल जाएगा, पहले उदाहरण को देखते हैं, पाँच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन। इसमें सभी में दस दस का अंतर दिखाई देता है। जैसे पाँच में दस जोड़ें तो पंद्रह मिलता है, पंद्रह में दस जोड़ें तो पच्चीस मिलता है, पच्चीस में दस जोड़ें तो पैंतीस मिलता है। इसी प्रकार पचपन को प्राप्त करने के लिए पैंतालीस में दस को जोड़ना होगा। आइए दूसरे उदाहरण को एक बार फिर से देखते हैं। यहाँ एक, एक का वर्ग है, चार दो का वर्ग है, नौ तीन का वर्ग है। तो इस प्रकार पच्चीस पाँच का वर्ग है, छत्तीस छह का वर्ग है, तो अगली संख्या सात का वर्ग अर्थात उनचास होनी चाहिए। आइए तीसरे उदाहरण को दोबारा से देखें। एक, एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार, एक बटा पाँच। इसमें सभी में अंश तो एक है, परंतु हर प्राकृत संख्याएँ हैं जो कि आरोही क्रम में लिखी गई हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो अगली संख्या छह होगी, अर्थात कुल संख्या हमें यहाँ पर एक बटा छह लिखनी होगी। अगली संख्याओं के क्रम को देखें। यहाँ एक को एक बार लिखा गया है, यहाँ एक को दो बार लिखा गया है, यहाँ एक को तीन बार लिखा गया है, अगले में चार बार, अगले में पांच बार। तो अगली संख्या को प्राप्त करने के लिए हमें एक को एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह बार लिखना होगा। इससे हमें यह पता चला कि कुछ संख्याएं कभी-कभी एक क्रम में दिखाई देती हैं। वो संख्याएं जो एक क्रम में लिखी जाती हैं वह एक अनुक्रम बनाती हैं। अतः एक निश्चित क्रम में संख्याओं की व्यवस्था को अनुक्रम कहते हैं। उदाहरण के लिए दो, चार, छः, आठ, दस और एक और उदाहरण लेते हैं। मानिए आपकी कक्षा में तीन बच्चों की ऊंचाइयाँ सेंटीमीटर में इस प्रकार हैं। एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। दूसरे बच्चे की ऊंचाई मानिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर है। तीसरे बच्चे की ऊंचाई मानिए एक सौ उनचास दशमलव दो सेंटीमीटर है। इसी प्रकार हम उस कक्षा के बहुत से विद्यार्थियों की ऊंचाइयाँ लिख सकते हैं। अब इसमें पहले उदाहरण को देखते हैं। पहले उदाहरण में दो, चार, छः, आठ, दस और इस प्रकार संख्याएँ लिखी गई हैं। यह एक क्रम बनाती हैं जिसमें दो इसका पहला पद है, चार दूसरा पद है, छह तीसरा पद है। इसे दर्शाने के लिए दो को हम ए एक से दर्शाएँगे, चार को दर्शाने के लिए हम ए दो से दर्शाएँगे। इसी प्रकार दस को दर्शाने के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच अर्थात ए पाँच से दर्शाया जाएगा। इसी प्रकार दूसरे उदाहरण को देखें तो एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर पहला पद है, 155 सेंटीमीटर दूसरा पद है, इसे ए दो से दर्शाया जाएगा। और इसी प्रकार क्योंकि एक सौ उनचास दशमलव दो सेंटीमीटर तीसरा पद है तो इसे ए तीन से दर्शाया जाएगा। इन दोनों ही उदाहरणों में यह एक क्रम में लिखे गए हैं। अब इसमें देखा जाए पहले उदाहरण में तो यहाँ पर अगर हमें चार को प्राप्त करना है तो हम दो में दो को जमा करने पर निकालते हैं। इसी प्रकार चार में दो को जमा करें तो छह मिलेगा, छह में दो जमा करें तो आठ मिलेगा, आठ में दो जमा करें तो दस मिलेगा। इस प्रकार अगर हम आगे की संख्याएँ लिखना चाहें तो हर पहले पद में दो को जमा करें तो अगली संख्या मिल जाएगी।
परंतु इससे नीचे वाले उदाहरण में देखें तो यहाँ पर तीन छात्रों की ऊंचाई दी गई है। इन तीनों पदों को देखकर हम यह नहीं बता सकते कि चौथे विद्यार्थी की ऊंचाई कितनी होगी, परंतु ये दोनों ही एक अनुक्रम बनाते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि किसी भी अनुक्रम के अंदर संख्याओं को लिखने के लिए या तो हम उसके पदों को अलग-अलग दर्शाया जा सकता है या फिर हमें उसको उसके एनवे पद अर्थात ए एन से दर्शाना होगा। जैसे इस उदाहरण में देखिए, दिए गए व्यापक पद ए एन बराबर है एन गुना एन घटा दो बटा एन जमा तीन में यह एक एनवा पद दिया गया है। इससे एक अनुक्रम बनता है जिसके पहले पांच पद आपको ज्ञात करने हैं। इसके लिए हमें इसके अंदर n का मान क्रमशः एक, दो, तीन, चार और पाँच प्रतिस्थापित करना होगा। चलिए n का मान एक रखने पर क्या प्राप्त होता है इसे देखते हैं। ए एक, n का मान एक रखने पर ए एक बराबर है एक गुना एक घटा दो बटा एक जमा तीन बराबर है एक गुना घटा एक बटा चार बराबर है घटा एक बटा चार। इसी प्रकार अगर हम n की जगह दो को रखें तो हमें ए दो प्राप्त होता है जो बराबर है दो गुना दो घटा दो बटा दो जमा तीन जो कि बराबर है दो गुना शून्य बटा पाँच और यह बराबर है शून्य के। इसी प्रकार अगर हम n की जगह तीन को रखें तो ए तीन बराबर है तीन गुना तीन घटा दो बटा तीन जमा तीन बराबर है तीन गुना एक बटा छः बराबर है तीन बटा छः और वह बराबर है एक बटा दो के। इसी प्रकार n की जगह चार रखने पर हमें चौथा पद प्राप्त होगा। ए चार बराबर है चार गुना चार घटा दो बटा चार जमा तीन जो कि बराबर होगा चार गुना दो बटा सात के और जो कि बराबर है आठ बटा सात के। इस प्रकार आठ बटा सात इसका चौथा पद है।
पांचवा पद प्राप्त करने के लिए हमें n की जगह पाँच को रखना होगा। इसलिए ए पाँच बराबर है पाँच गुना पाँच घटा दो बटा पाँच जमा तीन बराबर है पाँच गुना तीन बटा आठ, जो कि बराबर होगा पंद्रह बटा आठ के। इस प्रकार प्राप्त किए गए अनुक्रम के पहले पाँच पद, क्योंकि हमने n की जगह पर एक से पाँच तक रखा था, इसलिए प्राप्त किए गए अनुक्रम के पाँच पद इस प्रकार हैं। घटा एक बटा चार, शून्य, एक बटा दो, आठ बटा सात तथा पंद्रह बटा आठ। इस प्रकार आपको पता चला कि हम अगर व्यापक पद में अर्थात ए एन में अगर कोई मान प्रतिस्थापित करते हैं तो हमें उस स्थान का पद प्राप्त हो जाएगा। अब हम अपने पहले लिए गए दो अनुक्रमों के उदाहरणों को फिर से सोचते हैं। दो, चार, छः, आठ, दस, यह हमारा पहला अनुक्रम का उदाहरण था। इसमें हमें यह पता चल रहा था कि हर संख्या के अंदर हम दो को जोड़ें तो हमें अगली संख्या प्राप्त हो रही थी। इसी प्रकार हमने देखा था कि अगली संख्या प्राप्त करने के लिए हमें 10 में दो जोड़ा तो 12 मिल जाएगा, 12 में दो जोड़े तो 14 मिल जाएगा। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि हर पद प्राप्त करने के लिए हमें उससे पहले पद में दो को जोड़ना होगा। परंतु दूसरे उदाहरण में आपने यह देखा था कि वहां तीन छात्रों की ऊंचाइयां दी गई थी। उन तीन ऊंचाइयों को देखकर हम यह नहीं बता सकते कि चौथे छात्र की ऊंचाई कितनी होगी। ऐसी अनुक्रम जिसमें कि अगला पद पीछे दिए गए पदों को देखकर नहीं निकाला जा सकता, वे श्रेणी नहीं कहलाते, जबकि पहला उदाहरण जिसमें कि हर एक पद अपने पहले दिए गए दो या दो से ज्यादा पदों से निकाले जा सकते हैं, उनको हम श्रेणी कहते हैं। अनुक्रम जो किसी विशेष पद्धति का अनुसरण करते हैं श्रेणी कहलाते हैं। जैसे एक, तीन, पाँच, सात, यह हमने एक संख्याओं का क्रम लिखा है। इसमें एक में दो जोड़ें तो तीन मिलता है, तीन में दो जोड़ें तो पाँच मिलता है, पाँच में दो जोड़ें तो सात मिलेगा। अब इन संख्याओं को देखकर हम ये बता सकते हैं कि अगली संख्या में अगर दो जोड़ें तो हमें नौ प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार हमने देखा कि एक, तीन, पाँच, सात एक श्रेणी है, जबकि वह उदाहरण जिसमें छात्रों की ऊंचाई दे रखी थी, वहां पर चौथे छात्र की ऊंचाई या इसी प्रकार आगे और छात्रों की ऊंचाई हम नहीं निकाल सकते, केवल हमें तीन छात्रों की ऊंचाई दे रखी है तो वह एक अनुक्रम है, परंतु वह एक श्रेणी नहीं बनाता। श्रेणी बहुत से प्रकार की होती है, जैसे समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, समांतर गुणोत्तर श्रेणी इत्यादि। परंतु इस कक्षा में आपको केवल समांतर श्रेणी के बारे में चर्चा करनी है। चलिए देखते हैं समांतर का अर्थ क्या है। समांतर का अर्थ है समान जमा अंतर। यह शब्द समांतर दो शब्दों समान तथा अंतर से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है सार्व अंतर। अर्थात एक ऐसा अनुक्रम या एक ऐसी श्रेणी जिसके अंदर दो पदों के बीच में एक सा अंतर हो, समान अंतर हो, ऐसी श्रेणी को समांतर श्रेणी कहते हैं। यदि ए एन जमा एक बराबर है ए एन जमा डी, जहां एन सभी प्राकृत संख्याएं हैं। उदाहरण के लिए दो, पाँच, आठ, ग्यारह, चौदह यह एक समांतर श्रेणी है, क्योंकि यहाँ पाँच प्राप्त करने के लिए, जो कि एक दूसरा पद है, प्राप्त करने के लिए हमें दो में तीन को जोड़ना होगा। आठ को प्राप्त करने के लिए पाँच में तीन को जोड़ना होगा। ग्यारह प्राप्त करने के लिए आठ में हमें तीन को जोड़ना होगा। इसी प्रकार पांचवा पद अर्थात चौदह को प्राप्त करने के लिए हमें चौथे पद ग्यारह में तीन को जोड़ना होगा। हम इसे इस प्रकार भी कह सकते हैं कि पाँच में से दो को घटाया जाए तो हमें तीन मिलेगा, आठ में से पाँच को घटाया जाए तो भी हमें तीन मिलेगा, ग्यारह में से आठ घटाने पर या चौदह में से ग्यारह को घटाने पर भी हमें तीन प्राप्त होगा। इससे हमें यह पता चलता है कि इस श्रेणी के प्रत्येक पद के बीच का अंतर तीन तीन है, अर्थात तीन सार्व अंतर हुआ। इस श्रेणी दो, पाँच, आठ, ग्यारह, चौदह में प्रथम पद दो है और सार्व अंतर तीन है। एक बार फिर से देखते हैं। यहाँ पर प्रथम पद था दो, जिसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं। द्वितीय पद था पाँच, जिसे प्राप्त करने के लिए हमने प्रथम पद दो में तीन को जोड़ा। अर्थात अगर प्रथम पद ए है तो उसमें सार्व अंतर अर्थात डी को जोड़ने पर पाँच प्राप्त होता है। इसी प्रकार तृतीय पद अर्थात आठ प्राप्त करने के लिए पाँच अर्थात द्वितीय पद में तीन को जोड़ना होगा। इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, जैसे ए जमा डी, जो कि हमारा द्वितीय पद था, इसमें दोबारा से सार्व अंतर को जमा करें तो हमें ए जमा दो गुना डी प्राप्त होगा। इसी प्रकार चतुर्थ पद प्राप्त करने के लिए, जो कि 11 था, उसे प्राप्त करने के लिए तृतीय पद अर्थात 8 में सार्व अंतर तीन को जमा करना है। इसके लिए 8 को हम ए जमा दो गुणा डी लिख सकते हैं, क्योंकि हमारा तृतीय पद था 8, उसको हमने ए जमा दो गुणा डी लिखा था। इसीलिए 8 जमा तीन करने के लिए हमें 8 के स्थान पे तो ए जमा दो गुणा डी लिखना है और सार्व अंतर के स्थान पर हमें जमा डी दोबारा लिखना है। तो इस प्रकार चतुर्थ पद हुआ ए जमा तीन गुना डी। इसी प्रकार हम अगर इस श्रेणी को इस प्रकार लिखें तो हमें प्राप्त होगा प्रथम पद ए, द्वितीय पद ए जमा डी, तृतीय पद ए जमा दो गुना डी, चतुर्थ पद ए जमा तीन गुना डी। इसी प्रकार हम इससे आगे के पद भी इसी प्रकार निकाल सकते हैं। यहाँ अगर हम पहले पद को ए एक से दर्शाएं, अर्थात ए एक पहला पद है, तो दूसरा पद ए दो से दर्शाया जाएगा। वह हमारा ए जमा डी था, उसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, ए जमा एक गुना डी, क्योंकि अगर हम एक को डी से गुना करें भी तो भी हमें डी ही प्राप्त होता है। अगला देखें तो तृतीय पद अर्थात ए तीन, यह था ए जमा दो गुना डी। इसे प्राप्त करने के लिए हमें ए में जमा करना होगा दो गुना डी को। चतुर्थ पद में ए जमा तीन डी प्राप्त करने के लिए हमें ए में तीन गुना डी को जमा करना होगा। इससे हमने ये देखा कि जब हमने यहाँ दो लिखा था तो हमने गुना किया एक से, जहां हमने तीन लिखा था अर्थात तृतीय पद में हमने डी को गुना किया दो से, अर्थात तीन में दो से, चार में तीन से। तो हर बार हमें इसमें एक एक कम संख्या से उसे गुना करना होगा। यहाँ हमें यह पता चला कि हर बार हर पद प्राप्त करने के लिए हमें उससे छोटी संख्या, उससे एक कम संख्या से सार्व अंतर को गुना करना होगा। इसी प्रकार अगर हम अर्थात n घटा एक गुना d करना होगा, यहाँ एक प्रथम पद है और d सार्व अंतर है। इस प्रकार a n जमा n घटा एक गुना d एक समांतर श्रेणी का व्यापक पद हुआ, जिसमें a प्रथम पद है, n पदों की संख्या है। अगर हम n की जगह पर एक डालेंगे तो वह हमें प्रथम पद प्राप्त होगा, दो डालेंगे तो वो दूसरा पद प्राप्त होगा। इसीलिए यह n पदों की संख्या को दर्शाता है और d तो सार्व अंतर है ही। अब एक प्रश्न को देखते हैं। क्या 21, 16, 11, 6, 1, घटा 4, घटा 9 एक समांतर श्रेणी है? अब समांतर श्रेणी को जांचने के लिए हमें उसमें यह देखना पड़ेगा कि उसके पदों के बीच में किस प्रकार का अंतर दिखाई देता है। यहाँ पहला पद अर्थात ए एक इक्कीस है, ए दो सोलह है, ए तीन ग्यारह है और इसी प्रकार एक दो तीन चार पाँच छः सात अर्थात ए सात घटा नौ है।
यहाँ पर अब दो पहले पदों के बीच में, पहले दो पदों के बीच में हम अंतर को देखते हैं। ए दो घटा ए एक बराबर है ए दो था सोलह घटा ए एक था इक्कीस, तो सोलह घटा इक्कीस बराबर है घटा पाँच के। इसी प्रकार यदि हम दूसरे पद को तीसरे पद में से घटाएं, जैसे ए तीन घटा ए दो बराबर होगा ग्यारह, क्योंकि तीसरा पद ग्यारह था, ग्यारह घटा ए दो अर्थात सोलह बराबर है घटा पाँच के। इसी प्रकार अगर हम आगे घटाते जाएं तो सातवां पद है घटा नौ और इससे पहला अर्थात छठा पद है घटा चार। इन दोनों को घटाने पर घटा नौ घटा घटा चार बराबर होगा घटा नौ घटा घटा जमा चार बराबर है घटा पाँच के। यहाँ हमने यह देखा कि हर बारी अंतर जब भी हम घटा रहे हैं तो अंतर हमें घटा पाँच ही प्राप्त होता है, इसलिए सार्व अंतर बराबर है घटा पाँच के। और जब एक श्रेणी में जबकि सार्व अंतर बराबर हो तो वह एक समांतर श्रेणी बनती है। इसलिए 21, 16, 11, 6, 1 घटा 4 घटा 9 एक समांतर श्रेणी है, क्योंकि यहाँ सार्व अंतर घटा पाँच है। अब हम इसके व्यापक पद पर विचार करते हैं। यहाँ पहला पद है 21 और सार्व अंतर हमने निकाला घटा पाँच। व्यापक पद का सूत्र एक बार फिर से देखते हैं। व्यापक पद अर्थात ए एन यह बराबर है ए एक अर्थात प्रथम पद जमा पदों की संख्या एन घटा एक गुना सार्वांतर। अब यहाँ देखें तो ए एक का मान है 21 जमा एन घटा एक और सार्वांतर का मान है घटा पाँच। इसे प्रतिस्थापित करने पर अगर हम इसे हल करें तो मिलेगा 21 घटा पाँच गुना एन जमा पाँच, जो कि बराबर होगा छब्बीस घटा पाँच गुना एन के। तो इस समांतर श्रेणी का व्यापक पद बराबर है 26 घटा पाँच गुना एन के। आइए एक और प्रश्न देखते हैं। X जमा b, x जमा तीन बी, x जमा पाँच बी का व्यापक पद ज्ञात करो। अगर आप इसे ध्यान से देखें तो यह एक समांतर श्रेणी है। हमें इसका व्यापक पद ज्ञात करना है। अगर हम ध्यान से देखें तो यह एक समांतर श्रेणी है। एक समांतर श्रेणी का व्यापक पद ज्ञात करने के लिए सूत्र है ए एन बराबर है प्रथम पद जमा पदों की संख्या घटा एक गुना सार्व अंतर। अब यहाँ प्रथम पद x जमा b है, द्वितीय पद अर्थात ए दो बराबर है x जमा तीन बी। इसी प्रकार आगे के पद भी लिखे जा सकते हैं। परंतु यदि हमें सार्व अंतर निकालना है तो हमें किन्हीं दो पदों का अंतर ज्ञात करना होगा। परंतु यदि हमें सार्व अंतर ज्ञात करना है तो हमें किन्हीं दो साथ आने वाले पदों का अंतर ज्ञात करना होगा। तो यहाँ सार्व अंतर अर्थात d बराबर है ए दो घटा ए एक, ए दो है x जमा तीन बी घटा ए एक है x जमा b। इसे हल करने के लिए हमें इन कोष्टकों को खोलना होगा। इससे हमें प्राप्त होगा x जमा तीन बी घटा x घटा b। इसे आगे हल करें तो x और x आपस में कट जाएगा और हमें मिलेगा तीन बी घटा b अर्थात दो बी। यहाँ हमने देखा कि प्रथम पद x जमा b है और सार्व अंतर दो बी है। हमें यहाँ पर इसका व्यापक पद निकालना था। व्यापक पद का सूत्र हम देख चुके हैं। ए एन बराबर है प्रथम पद जमा एन घटा एक गुना सार्व अंतर। यहाँ पर प्रथम पद और सार्व अंतर का मान प्रतिस्थापित करें तो ए एक बराबर है x जमा b जमा n घटा एक गुना सार्व अंतर का मान है दो बी, इसे यहाँ प्रतिस्थापित करें और इसे हल करें तो हमें मिलेगा x जमा b जमा दो एन बी घटा दो बी। इसे और हल करें तो व्यापक पद प्राप्त होगा x जमा दो एन बी घटा b। इस प्रकार व्यापक पद हुआ ए एन बराबर है x जमा दो एन बी घटा b। आज की चर्चा में हमने जाना कि एक अनुक्रम क्या है। एक अनुक्रम एक निश्चित क्रम में संख्याओं की व्यवस्था को अनुक्रम कहते हैं। फिर हमने यह जाना कि एक अनुक्रम तथा श्रेणी में क्या अंतर है। हमने यह जाना कि हर एक श्रेणी तो एक अनुक्रम है, परंतु हर एक अनुक्रम जरूरी नहीं कि श्रेणी हो। अनुक्रम जो किसी विशेष पद्धति का अनुसरण करते हैं श्रेणी कहलाते हैं। अर्थात हर एक श्रेणी एक अनुक्रम बनाती है। आइए हम इन अनुक्रमों पर विचार करें। पाँच, बारह, उन्नीस, छब्बीस इत्यादि, तीन, छः, बारह, चौबीस इत्यादि, एक बटा चार, एक बटा आठ, एक बटा बारह, एक बटा सोलह इत्यादि। ये सभी श्रेणी के उदाहरण हैं। पहली श्रेणी में प्रत्येक दो पदों के बीच का अंतर सात है, जैसे बारह घटा पाँच सात, उन्नीस घटा बारह सात, छब्बीस घटा उन्नीस सात इत्यादि। दूसरी श्रेणी में पदों के बीच का अनुपात दो है, जैसे छः बटा तीन दो, बारह बटा छः दो, चौबीस बटा बारह दो इत्यादि। इसी प्रकार तीसरी श्रेणी में हरों अर्थात चार, आठ, बारह, सोलह इत्यादि इनके बीच का अंतर समान है। हम अपने अगले पाठ में एक समांतर श्रेणी के n पदों के योग के बारे में जानेंगे।